हेलो गाइज आपके पस्टनालिटी को और भी ज्यादा स्टाइलिस बनाने के लिए आपके बालों का एट्रक्टिव होना बहुत ही ज़रूरी है लेकिन बालों की कई प्रॉब्लेम्स जिससे हम परिसान हैं और आज हम ऐसे ही एक प्रॉब्लेम के बारे में बात करेंगे वो ह है डेंड्रफ आज मैं आपको डेंड्रफ के लिए एक अजब नुस्खा बताऊंगी यह नुस्खा बहुत ही अच्छे से काम करता है यह बहुत ही सेफ है बच्चों से लेकर बड़े सब के लिए यह यूज कर सकते हैं और ट्रस्ट मी गाइस आप लोग भी सप्राइज हो जाएंगे कि ऐसे भी कोई चीज आपके डेंड्रफ में यूज हो सकती है है हलो फ्रेंज मैं आपके दोस्त मेगा हाउ टो बी ब्यूटिफुल लाइक मॉम से इस डी आइवाई के लिए हमें चाहिए सैंपो आप जो भी सैंपो यूज करते हैं उसे लीजिए और उसमें हमा कीजिए और इस सुगर वाले सैंपो से आप नहाते समय हैर में एपलाई करें और हलके हाथों से मसाज करें और फिर हैर वास कर ले यह रेमेडी आप हफते में दो से तीन बार यानि जब भी आप सैंपो करें तब कीजिए दीरे दीरे आप देखेंगी कि डेंड्रफ बनने क जो टेनने सी थी वो खतम हो रही है आप देखेंगे कुछी हफ्तों में आपकी पूरी देंड्रफ साफ हो जाएगी फ्रेंज आपको तो पता ही है सुगर एक्सपोलेट का काम भी करता है अगर सुगर स्केल्प पे एक्सपोलेट करके स्क्रप साफ कर देता है जिससे में नहीं आत मिलता है इसको हमें continue करना पड़ता है सारी DIY रेमेडी एक से दो महने लेती ही है तो अगर आपको डेंटरफ की प्रॉब्लम है तो मैं यह नहीं कहूंगी यह एक ही दिन में खतम हो जाएंगी आप इसे यूज करें एक हफ़ता दो हफ़ते में आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा और दो से तीन महिने में आपकी डेंटरफ की प्रॉब्लम सॉल हो जाएगी अगर आप ब्रेंटरफ से बहुत ही परिशान है तो आप इसे जरूर ट्राइ करें और इसके जो जिजल्ट है वो आप हमें कॉमेंट से सेर करिए मिलती हूँ अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर